नमस्कार, हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे ज्वारी की भाकर, तो आइए बनाते हैं। इस तरह से हमने बना ली है, आप देख सकते हैं। तो हम इसकी विधि आपको बताएंगे। यहाँ पे हमने एक भगोने में पानी बॉईल करने के लिए रखा हुआ है। देखिए इस तरह से यहाँ पे हमने बड़ी कटोरी ज्वारी का आटा लिया है। इसमें छोटी कटोरी गेहूं का आटा डाला है और इसमें हमने जो बॉईल किया हुआ पानी था वो डाला है। गेहूं का आटा डालने से काफ़ी अच्छी भाकर बनती है और टूटती भी नहीं है। देखिए इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मिक्स करना है। इस तरह से धीरे धीरे गूंदना है ताकि इसमें कुछ भी गुठली ना रहे। इस तरह से हमारा आटा पूरी तरह से हमने गूंद लिया है। अब हम इसको ढक के रखेंगे दस मिनट। अब हमको हमने लोहे का तवा लिया हुआ है और ये हमारा आटा पूरी तरह से तैयार हो चुका है। अब हम एक बार इसको फिर से मिक्स करेंगे अच्छी तरह से। देखिए इस तरह से। अब हमने इसमें गेहूं का आटा लिया है बेलने के लिए ताकि हमारी भाकर टूटे नहीं। इस तरह से मन चाहे आकार में हम गोले लेने हैं और हम इसको चकने पे बेलेंगे। देखिए इस तरह से कॉर्नर को पूरी तरह से हाथ से दबाना है। आप चाहे तो थपथपाते हुए भी इस तरह से भाकर बना सकते हैं, लेकिन हमने बेल के बनाई है। देखिए इस तरह से काफ़ी बहुत ही पतली ये भाकर हो जाती है। अब हमने इसको तवे पे डाला है और इसे ऊपर से पानी लगाना है ताकि ये टूटे नहीं और बहुत ही अच्छी तरह से बन जाए। देखिए इस तरह से इस तरह से हमको इसको पलटना है और अच्छी तरह से सेक लेना है। देखिए इस तरह से हमने इसको सेक लिया है। चारों तरफ से अच्छी तरह से सेक लेना है। गेहूं का आटा डालने से अगर किसको नहीं भी आटा बनानी आती हो भाकर तो वो भी बना सकता है। देखिए इस तरह से हम आमटी का वीडियो पहले दे चुके हैं भाकर के साथ। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।